नमस्कार दोस्तों, गणतंत्र दिवस की आपको हार्दिक शुभकामनाएँ। जय हिंद, वंदे मातरम। इस वीडियो के माध्यम से हम आपको ये बताना चाह रहे हैं कि आप कैसे शहीदों के खाते में सीधे पैसे जमा कर सकते हैं, कैसे आप शहीदों के परिवार की आर्थिक सहायता सीधे तौर पे कर सकते हैं। पहले ये व्यवस्था थी कि आप देश की सरकार के खाते में पैसा जमा करते थे और उसके बाद सरकार जो है वो आगे सैनिकों के खाते में वो पैसा ट्रांसफ़र करती थी प्रधानमंत्री राहत कोष या इस प्रकार की विभिन्न प्रकार के सहायता कोष के माध्यम से। लेकिन अब ये व्यवस्था दी गई है देश के गृह मंत्रालय के द्वारा कि आप जो है शहीदों के खाते में सीधे पैसे जमा कर सकते हैं, सीधे आप उनके परिवारों को आर्थिक सहायता पहुंचा सकते हैं। तो कैसे वो सहायता पहुंचा पाएंगे, हम सीधे आपको कंप्यूटर के माध्यम से समझा देते हैं। कंप्यूटर के द्वारा आपको हम समझाते हैं। आप इसको मोबाइल के द्वारा भी कर सकते हैं और जो है डेस्कटॉप के द्वारा भी कर सकते हैं। गूगल में आपको Bharat ke Veer ये सर्च करना है, Bharat ke Veer. जो पहला रिजल्ट आएगा Bharat ke Veer, उस पर आपको जाना है। इंडियाज़ ब्रेव हार्ट्स लिखा रहेगा, उस पर आपको क्लिक करना है। आप देखेंगे कि यहाँ पे वेबसाइट जो खुली है ऊपर, ये वेबसाइट आपको ज़रूर देखना है कि ये Bharat ke Veer जो है इसमें एच टी टी पी एस पहले रहना चाहिए, उसके बाद Bharat ke Veer dot G O V dot in, मतलब ये Govt of India की जो है वेबसाइट है। आप इसके कॉन्टैक्ट अस में जाके देख सकते हैं कि इस वेबसाइट को कौन लोग मैनेज करते हैं, इसके लिए जिम्मेदार कौन है। तो ये कॉन्टैक्ट पर्सन जो है Vijay Kumar D I G C R P F, C R P F के ये ऑफिसर हैं। ये इनका एड्रेस भी दिया है, इनका मोबाइल नंबर और जो है फ़ोन भी दिया है। कोई भी समस्या के आ, केस में आप जो है इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मोबाइल नंबर भी जारी किया गया है, तो आप इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। ये बहुत ही <clears throat> विश्वसनीय वेबसाइट है। आपका पैसा जो है सीधे शहीदों के खाते में निश्चित तौर पे जाता है। कैसे आप कंट्रीब्यूट करते हैं, उसकी क्या शर्तें हैं, हम थोड़ा सा आपको क्विकली ये चीज़ बता देते हैं कि एक शहीद के खाते में लगभग पंद्रह लाख रुपए जो है वो जमा किए जा सकते हैं सीधे तौर पर। और एक फ़ंड भी बनाया गया है, Bharat ke Veer फंड है ये, उसमें आप अगर पैसे जमा करते हैं तो फिर सरकार जो है उसमें फ़ौज के सीनियर ऑफिसर्स और बाहर के जो समाज के जो प्रबुद्ध लोग रहते हैं उनका एक ग्रुप बना के वो लोग डिसाइड करते हैं कि शहीदों के खाते में कैसे पैसे ट्रांसफ़र किए जाएंगे। तो आप Bharat ke Veer जो है वो फंड में भी पैसे भेज सकते हैं या आप शहीद के खाते में सीधे भी पैसे भेज सकते हैं, दोनों आपको ऑप्शन दिए गए हैं। और एक बार पंद्रह लाख पहुंचने के बाद में वेबसाइट से वो शहीद का जो नाम है वहाँ से हट जाएगा और उसकी जगह दूसरे जो शहीद है उनका नाम आगे आ जाएगा। तो यहाँ से आपको कंट्रीब्यूट करने के लिए आपको यहाँ क्लिक करना पड़ेगा। ये जो ऑप्शन दिख रहा है आपको Click here to contribute, तो मैं यहाँ पे Click here to contribute करता हूँ। यहाँ पे आपको शहीदों की लिस्ट आपको दिखाई देने लग जाएगी कि शहीदों की लिस्ट जो है ये महेश कुमार मीणा जी, विनय प्रसाद जी, आप देखेंगे कि लंबी लिस्ट है पूरी। ये CRPF के हैं, ये बीएसएफ के जवान है, ये सीआईएसएफ के हैं, ये CRPF के हैं और ये यहाँ पे इनकी शहादत जो है उसकी तिथि लिखी रहती है आठ ग्यारह दो हज़ार अठारह को, पंद्रह एक दो हज़ार उन्नीस को, चौदह एक दो हज़ार उन्नीस को, लगभग दस दिन पहले। और यहाँ पे इनके खाते में अभी तक कितने पैसे देश की जनता ने जो है आर्थिक सहयोग जमा कर दिया है, ये यहाँ पे यहाँ पे दिखाया जाता है कि कितना सहयोग देश की जनता ने जमा कर दिया है। तो आप अगर विशेष तौर से किसी एक व्यक्ति के बारे में देखना चाह रहे हैं तो आपको उसकी फ़ोटो पे क्लिक करना है और फ़ोटो पे क्लिक करके आप जो है उनकी डिटेल जान सकते हैं कि ये कौन सी विंग में थे और उनके जो शहादत जो उनको प्राप्त हुई वो किस प्रकार से, जो उसकी घटना का विवरण भी संक्षिप्त रूप से लिखा रहता है। और आपको अगर स्टेट वाइज अगर शहीदों की लिस्ट देखनी हो तो यहाँ पे ये सर्च जो ऑप्शन है यहाँ पे आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप नाम, आपको अगर शहीद का पता हो तो नाम डायरेक्ट लिख सकते हैं, अदरवाइज आप यहाँ से जो स्टेट वाइज दे सकते हैं। यहाँ सभी जो है स्टेट दिए गए हैं, छत्तीसगढ़, दादरा नगर हवेली, दमन दीव, दिल्ली, गुजरात, हरियाणा, राजस्थान, तो ये सभी जैसे है। तो सपोज that हम राजस्थान सेलेक्ट करके और सर्च करते हैं तो राजस्थान आप देखेंगे कि महेश कुमार मीणा, राजेंद्र प्रसाद जी, मिश्री लाल जी मीणा, रामनिवास जी, ये देखिए महेंद्र सिंह जी, तो सत्ताईस साल के महेंद्र सिंह जी, इनके खाते में जो ग्यारह ग्यारह दो हज़ार अठारह को ये शहीद हुए। आपको पूरी डिटेल यहाँ पे जो है मिल जाएगी। यादव सर, ये लक्ष्मण जी, जितेंद्र सिंह जी, तो ये आप जैसे फ़ोटो पे क्लिक करेंगे, जैसे संदीप कुमार यादव, आप जैसे फ़ोटो पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि संदीप कुमार यादव जो है <clears throat> ये कांस्टेबल तेरह सात दो हज़ार अठारह को इनको शहादत प्राप्त हुई और ये छब्बीस साल के थे। ये इनका एड्रेस है अलवर राजस्थान, अलवर राजस्थान के ये रहने वाले हैं। उनके ऊपर जो आश्रित जो है इनकी माता जो है, इनके माता पिता है और उनकी पत्नी, एक लड़का, मतलब इनके दो बच्चे, वाइफ, माता पिता इनके परिवार में है। तो आपके द्वारा जो आर्थिक सहायता दी जाएगी वो इनके परिवार को जो है सीधे मिलेगी। और यहाँ पे देखेंगे कि किस प्रकार से शहादत प्राप्त हुई, तो ये इसका विवरण यहाँ लिखा रहता है। आप चाहें तो यहाँ हिंदी इसको करके और हिंदी में जो है विवरण को पढ़ सकते हैं। यहाँ पे आपको दिखाया जा रहा है कि कितनी राशि इनके खाते में अभी तक कंट्रीब्यूट की जा चुकी है। तो ये सात लाख अड़तालीस हज़ार चार सौ पचास रुपये देश की जनता के द्वारा उनके खाते में अभी तक जमा करवाए गए हैं और अभी भी सात लाख पचास इक्यावन हज़ार रुपये बाकी है। दोस्तों, मेरा आपसे निवेदन है कि ये छब्बीस जनवरी पे जितने भी लोग ये वीडियो देख रहे हैं, कम से कम आप सौ रुपये, दो सौ रुपये, पाँच सौ रुपये जैसी अपनी श्रद्धा जो आपकी हो उस प्रकार से आप जो है इनके खाते में, शहीदों के खाते में पैसा जमा करवाइए। हम लोग जो है फिजूल खर्ची, मूवी देखना, बाहर खाना पीना, ये सब में सौ, दो सौ, पाँच सौ रुपये एक दिन के उड़ा के आ जाते हैं। लेकिन जब <clears throat> अब जो है ये शहीद, शहीदों के जो परिवार है, जो शहीद देश की रक्षा करते हुए, हमारी रक्षा करते हुए जो लोग सीमाओं पे शहीद हो जा रहे हैं, उनके परिवारों की सहायता करना भी अपना ही फ़र्ज़ है। इसलिए आप जो है मुक्त हस्त से एकदम खुल के और जो है आप इस खाते में आप फंड ट्रांसफ़र कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को भी मोटिवेट कीजिए, दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा इस बारे में बताइए। कंट्रीब्यूशन करने के लिए आपको यहाँ से जाना होगा, I would like to contribute, आप यहाँ से जाइए। यहाँ पे आपको संदीप कुमार यादव CRPF तेरह सात ये शहादत की डेट और ये बता देंगे कि कितना अमाउंट आप देना चाह रहे हैं। तो समझो मैं सौ रुपये इसमें कंट्रीब्यूट करना चाह रहा हूँ, प्रोसीड करेंगे। आपका मोबाइल नंबर एक बार फर्स्ट टाइम एक बार आपको अपना <clears throat> इस पर खाता बनाना पड़ेगा, तो आपका मोबाइल नंबर जो है आपको रजिस्टर करना पड़ेगा। क्योंकि मेरा खाता पहले से बना हुआ है इसलिए मेरा जो है डायरेक्ट लॉगिन हो जाएगा। आपको वहाँ पे लॉगिन करने के लिए सिर्फ एक ओटीपी आएगा और आपका खाता तुरंत रजिस्टर हो जाएगा। ओटीपी आया है तो ओटीपी मैंने इसमें सबमिट कर दिया है। देखिए ऊपर जो आपका नाम लिखा हुआ, जो आप नाम लिखेंगे वो नाम आ जाएगा। और आप जो है जो आपने पहले कंट्रीब्यूशन किए होंगे माई कंट्रीब्यूशंस, तो आप यहाँ से अपने पुराने कंट्रीब्यूशन भी देख सकते हैं, उसके जो सर्टिफिकेट भी देख सकते हैं। जैसे आप माई कंट्रीब्यूशन पे जाइए, माई कंट्रीब्यूशन पे आप देखेंगे कि जो है जो जो आपने जितनी बार भी शहीदों के खाते में जो धनराशि जमा की है वो आपको दिखा देगी, जैसे पाँच सौ, हज़ार, सौ ये। और यहाँ से उसके लिए सर्टिफिकेट भी जो है जारी होता है, आप सर्टिफिकेट भी दे सकते हैं। और एक बात इनकम टैक्स दाताओं के लिए कि इनकम टैक्स पे पूर्ण रूप से छूट दी गई है। जो आप धनराशि इस पे जमा करते हैं आपको इनकम टैक्स में उतने पैसे की छूट दी जाएगी। तो कंट्रीब्यूट करने के लिए अब होम पेज पे चले जाते हैं।
सीधा सीधा जो प्रोसीजर है उसको फॉलो करते हैं अपन। यहाँ से आप अपने स्टेट का नाम सेलेक्ट कर सकते हैं। स्टेट का नाम यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे अब आप संदीप कुमार यादव, इस पर मैंने क्लिक किया, I would like to contribute, मैं यहाँ से जाता हूँ। फिर मैं यहाँ अमाउंट एंटर कर देता हूँ अपना। आप जितना अमाउंट चाहे आप एंटर कर सकते हैं, मिनिमम आप जितना चाहे उतना कर सकते हैं। ये वीडियो मैंने आप जितना अमाउंट चाहे उतना आप कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। जैसे सौ रुपये मैं आपको ट्रांसफ़र करके दिखाता हूँ। प्रोसीड पे आपको क्लिक करना होगा। उसके बाद में आपको कंट्रीब्यूटर ने मुकेश कुमार शर्मा, आपका मुकेश कुमार शर्मा जैसे जो अकाउंट नंबर है वो अपने आप आपका आ जाएगा। आपकी ईमेल आईडी भी आ जाएगी। कंट्रीब्यूटर का पेन, अगर पेन है, आप अगर ट्वेंटी थाउजेंड से ज़्यादा अमाउंट का कंट्रीब्यूशन करते हैं ज़्यादा, तो आपको पैन कार्ड नंबर भी देना पड़ेगा। कम के ट्रांजैक्शन में आपको पैन कार्ड नंबर इतना कंपलसरी नहीं है, मैंने पहले करके देखे हैं तो पैन कार्ड आप नहीं देंगे तो भी चल जाएगा। कंट्रीब्यूट पे क्लिक करते हैं। आप यहाँ पे डेबिट कार्ड और इंटरनेट बैंकिंग दोनों ऑप्शन आते हैं। आप डेबिट कार्ड, अगर आपके पास इंटरनेट बैंकिंग नहीं है तो आप डेबिट कार्ड का यहाँ पे नंबर डाल के और जो है ये सी वी वी नंबर और वैलिड थ्रू ये सब डाल के और आप यहाँ से पे कर सकते हैं। और इंटरनेट बैंकिंग अगर आपके पास में है तो आप internet banking S B I internet banking के द्वारा आप जो है इसमें जा सकते हैं। इसमें सारे बैंक सेलेक्टेड है, तो आप किसी भी बैंक के थ्रू इसमें पेमेंट कर सकते हैं। तो आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के थ्रू हम यहाँ आपको दिखा देगा ऑर्डर समरी क्या है, मर्चेंट नेम क्या है, M H A ministry of home affairs जो है Bharat ke Veer ऐप में जा रहा है। जी एस टी इस पर आपको जी एस टी कुछ भी नहीं लगेगा, प्रोसेसिंग फ़ीस कुछ भी नहीं लगेगा, इसको जी एस टी से बाहर रखा गया है। ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल का आपको यहाँ पे मैसेज आ जाएगा और ये वापस Bharat ke Veer जो है वेबसाइट पे ट्रांसफ़र होगा। यहाँ पे एक थैंक यू का मैसेज लिखा हुआ आएगा, thank you for your contribution, और नीचे अभिनेता अक्षय कुमार के द्वारा आपका ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल और ये amount number, date, contribution ID सब लिखा हुआ आएगा। एक मैसेज अभिनेता अक्षय कुमार के द्वारा आपको यहाँ पे जो वो मैसेज दिया जाता है वो मैसेज आप सुन पाएंगे उसको।
जिसमें अभिनेता अक्षय कुमार ये बोल रहे हैं कि आपके द्वारा जो देश के शहीदों के खाते में जो धनराशि ट्रांसफ़र की गई है उसके लिए ये आपका बहुत बहुत आभार व्यक्त करें। इनको ब्रांड एम्बेसडर ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है सरकार के द्वारा। इस तो इस प्रकार से दोस्तों आप जो है ये देख सकते हैं। अब आप यहाँ से अपने कंट्रीब्यूशन चेक करना चाहें तो आप देख सकते हैं, कंट्रीब्यूशन माई कंट्रीब्यूशन में चले जाइए। आप देखेंगे कि यहाँ पे आपको जितनी बार भी आपने ट्रांजैक्शन किए हैं वो सब आपको दिखा देंगे। और उसके बाद में यहाँ से आप सर्टिफिकेट भी देख सकते हैं कि आपका जो सर्टिफिकेट है वो कैसे सर्टिफिकेट कैसे जारी होता है। सर्टिफिकेट पे जो है भारत सरकार के द्वारा क्या लिखा गया है सर्टिफिकेट पे पीडीएफ फॉर्मेट में, जैसे आपको यहाँ लिखा हुआ मिल जाएगा, ministry of home affairs government of India, thank you Mukesh Kumar Sharma. आपने ये शहीद का जो है नाम लिखा जाता है यहाँ पे, और जो अमाउंट आपने दिया वो दे दिया जाएगा। और नीचे जो इनकम टैक्स में अगर आप छूट चाहते हैं तो नीचे में आपको ये पैन कार्ड नंबर इसका दिया जाता है, और लिखा है कि इनकम टैक्स में एटीजी जो सेक्शन है उसके अंतर्गत इसको छूट दी जाती है। तो मेरा सभी से निवेदन है दोस्तों कि आप ज़्यादा से ज़्यादा इस 26 जनवरी पे देश के शहीदों के लिए कंट्रीब्यूशन करिए, और जिससे उनकी आर्थिक सहायता, उसके उनकी शहादत की कोई कीमत नहीं है, वो हमेशा हमारे दिलों में अमर रहेंगे। उन्होंने देश की सेवा की है, देश उनका हमेशा आभारी रहेगा। लेकिन थोड़ी सी आप आर्थिक सहायता करके, उनके परिवार की आर्थिक सहायता करके उनकी हेल्प सभी भारतीय नागरिकों को करनी चाहिए। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।